ओके हमने जाना business concept के बारे में हमने जाना types of human activities के बारे में कितनी activities होती है दो होती है ठीक है don't forget that two activities होती है first activities is economic and the second is non-economic ठीक है अब हम जानेंगे types of economic activities ठीक है economic activities के अंदर भी तीन तरह के activities होते है economic activities can be divided into three categories इनको तीन category में क्या किया है divide कर दिया गया है first is business, second is profession and the third is employment ठीक है अब हम ये जानेंगे कि business क्या होता है economic activities के अंदर business का क्या काम है, profession का क्या काम है और employment का क्या काम है in short आप इतना जानो कि जो business होता है वो हम कोई भी business कर रहे हूं ठीक है like अगर हम fishing करते हो, farming कर रहे हो, किसी का manufacturing किसी समाने का कर रहे हो, फिर कुछ भी कर रहे हो तो वो चीजें जो हम business करते हैं, जिससे हम कुछ न कुछ profit करते हैं, कुछ न कुछ earn कर रहे हैं वो business के अंदर आता है, just like a business refers to those economic activities which are connected with the production, purchase, sale or distribution of goods or services with the main objectives of earning profit, ठीक है business के अंदर वो चीजें आती है, जिनसे हम कुछ न कुछ पैसे कमाते हों, ठीक है तो वो जो case जीतेगा, तो उसको उसके बदले है पैसे मिलेंगे, या फिर कोई doctor है, यह उसका profession है, ठीक है तो वो doctor किसी patient का इलाज करेगा, या फिर कहीं पर job कर रहे है, किसी hospital में, तो वो इलाज करेगा, तो उसको उसके बदले पैसे मिलेंगे तो प्रोफेशन को अगर हम एक्जाम्पल के तौर पर समझें या फिर उसका हम डिफिनेशन समझें तो प्रोफेशन रेफर्स टुदे एक्टिविटी इस विच रिक्वायर स्पेशल नॉलिज इनके पास क्या होती ने कि स्पेशल नॉलिज होती है लाइक जो बिजनेस करते हैं कोई फार्मिंग कर रहा है कोई फिशिंग का काम कर रहा है तो वह स्पेशल नॉलिज नहीं होती है वह मतलब प्रोफेशन नहीं होता है उनको सिर्फ इतना ध्यान होता है बिजनेस वाले को कि मुझे पैसा चाहिए बस ठीक है उनको सिर्फ इतना ध्यान रखना होता है क उनके पास skills है उसको explore करना वो जो explore करते हैं फिर वो जो चीजे बताते हैं समझाते हैं या फिर डॉक्टर पेसंट का इलाज का treatment करते हैं उनके बदले उनको fee मिलती है वो profession के under आता है ठीक है now the last is employment, employment refers to an activity in which an individual works regularly for another person and get remunerated in return those who are employed by other are now as employees the person who engaged other to work regularly for them are now as employers the remuneration paid by employers to employees is now as salary or wages यह जो होता है न यह जो हमारी होती है employment इसमें क्या होता है कि यह किसी के लिए काम करते हैं businessmen किसी के लिए काम नहीं करते हैं वो सिर्व अपनी लिए काम करते हैं ठीक है जो profession होते है उनके पास जो special knowledge होती है skill होती है उसके बिहाफ पे वो काम करते हैं बट जो employment होते हैं वो किसी other इंसान के लिए काम करता है ठीक है उसको उसके salary मिलती है for example अगर हम बात करें तो working in office, banks, insurance companies, shops, as a manager, color, be on salesman यह लोग क्या करते हैं यह लोग खुद के लिए काम नहीं करते हैं यह लोग दूसरों के लिए काम करते हैं जिनके बदले इनको पैसा मिलता है ठीक है अब देखिए मैंने यहाप एक छोटा सा चार्ट बनाया है human activities का मैंने आपको समझाया इन साई चीजों के बारे में यह जो चार्ट है इस पर आप ध्यान से देखो इसमें मैंने लिखा है कि कुतने होते हैं human activities दो होते हैं कौन-कौन से होते हैं economic and non-economic okay so under the economic activities first क्या आता है business, profession and employment जो कि मैंने आपको समझाया non-economic कौन सा होता है जिसके आता है religion, parental and social ठीक है मतलब आप इतना समझो कि जिससे हमें कुछ ना कुछ earn हो कुछ ना कुछ profit हो जहापे पैसे की बात होगी ना वो आएगा economic activities के अंदर और जहापे love, care, affection इन सब चीजों के बात बात आएगी तो वो आएगा non-economic activities के अंदर, I just hope I am clear